क्या आपके पास एक iPhone है और आप WhatsApp से किसी के पास फ़ोटो भेजना चाहते हैं तो आप आसानी से भेज सकते हैं। सो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा iPhone में whatsapp से photo kaise bheje सकते हो। सो इस वीडियो को पूरा देखिए। सबसे पहले आपको अपने iPhone में whatsapp ऐप को ओपन करना है। चलिए मैं ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद अगर आप लॉक लगाए हुए हैं whatsapp पर तो आपके सामने इस तरह से आ जाएंगे। आप फेस आईडी या पासवर्ड से इसे अनलॉक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से आ जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर उस यूजर को आप सिलेक्शन करेंगे जिसके पास आप फोटो भेजना चाहते हैं। मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने पर आपको यहाँ दिख रहा होगा पहले से हमने कई सारे फोटोज यहाँ पर भेजा हुआ है, आपको यहाँ नज़र आ रहा होगा, आप यहाँ देख सकते हैं। और आपके सामने और भी फोटो भेज कर दिखाता हूँ कैसे आप iPhone में whatsapp से फोटो भेज सकते हो। आपको यहाँ क्या करना है, फोटो भेजने के लिए नीचे में प्लस आइकन होगा, आपको यहाँ प्लस आइकन पर क्लिक करना है। क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ दिख रहा होगा फोटोज एंड वीडियोज, आपको यहाँ क्लिक कर देना है फोटो एंड वीडियो लाइब्रेरी पर। जैसे आप यहाँ क्लिक करते हैं तो आपके सामने आ जाते हैं, जो कि यहाँ दिख रहा होगा एल्बम में अभी यहाँ पर कुछ नहीं है रिसेंट में। आपको मैनेज पर क्लिक करना है। जैसे आप मैनेज पर क्लिक करते हैं आपको यहाँ दिखा दिया जाता है नीचे में सिलेक्ट मोर फोटोज, आपको यहाँ क्लिक करना है। जैसे क्लिक करते हैं तो आपके सामने आपके गैलरी के यानी फोटोज ऐप के सभी फोटोज आ जाते हैं, आपको यहाँ दिख रहा होगा। जो भी आप फोटो को भेजना चाहते हैं आपको यहाँ सिलेक्शन करना है। मैं यहाँ पर इस पर क्लिक करता हूँ। और भी अगर आप भेजना चाहते हैं आपको यहाँ इस तरह से टिक लगाते जाना। इस तरह से टिक लगाने के बाद आपको यहाँ पर नीचे दिख रहा होगा शो सिलेक्ट टू, यानी तो यहाँ दिख रहा होगा दो सेलेक्ट हो गया है। और आपको यहाँ पर इसे दोनों को भेजना है ना, तो ऊपर में दिख रहा होगा डन बटन, आपको यहाँ डन पर क्लिक करना है। जैसे आप डन पर क्लिक करते हैं आपके सामने यहाँ पर आ जाता है दो, आपको यहाँ फोटो दिखा दिया जाता है और आपको यहाँ पर प्रेस करना है। प्रेस करने पर आपको यहाँ दिख रहा होगा सिलेक्ट, आपको यहाँ सिलेक्ट करने के बाद फिर से आपको यहाँ पर दोनों फोटो को सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ दिख रहा होगा ऊपर में नेक्स्ट, आपको यहाँ नेक्स्ट करना है। जैसे नेक्स्ट करते हैं आपके सामने आ जाते हैं इस तरह से आपको यहाँ दिख रहा होगा। आपको यहाँ क्या करना है, अब यहाँ सेंड कर देना है, जो कि आपको दिख रहा होगा नीचे में एक बटन होगा सेंड का, आपको यहाँ क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करते हैं आपके सामने यहाँ दिख रहा होगा फोटो सेंड हो रहा है, आपको यहाँ नजर आ रहा होगा ये फोटो चला गया, आपको यहाँ दिख रहा होगा राइट का आइकन यहाँ शो कर रहा होगा, इसका मतलब है ये फोटो सेंड हो चुका है और डबल टिक लग गया, इसका मतलब है वो पर्सन का इंटरनेट चालू है। इस तरह आप आसानी से iPhone में whatsapp से फोटो भेज सकते हो बड़ी आसानी से। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको यह वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर देना। चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, दीजिए इजाज़त। Thank you so much.